Hello everyone, कैसे हो आप? Welcome back to modern parenting. This is Sonali Radia, your parenting friend. दोस्तों, थोड़े दिनों पहले मैंने एक मैसेज में पढ़ा था कि खुश रहने के ना दो क्राइटेरिया है। पहला कि आप डॉक्टर के पीछे नहीं भागने चाहिए और दूसरा कि पुलिस आपके पीछे नहीं भागनी चाहिए। इसीलिए आज मैं आपके लिए हेल्थ बेनिफिट्स, हेल्थ टिप्स लेकर आई हूँ। इस पेंडेमिक में हम सभी ने ये ज़रूर सीखा है कि हम सभी ने ये ज़रूर जाना है कि हमें अगर इस कोविड नाइन्टीन जैसी बीमारी से लड़ना है तो हमें सबसे पहले हमारी इम्यून सिस्टम के ऊपर काम करना पड़ेगा, हमें अंदर से स्ट्रॉन्ग बनना पड़ेगा। आज का वीडियो जो है, इस वीडियो में मैं आपके साथ बच्चों से रिलेटेड बातें शेयर करने वाली हूँ। आज मैं आपको बताऊंगी कि आप अपने बच्चों की इम्यून सिस्टम कैसे सुधार सकते हो, आप उनको अंदर से कैसे स्ट्रांग बना सकते हो। कई सारे ऐसे बच्चे होते हैं जिनको बार बार सर्दी, ज़ुकाम, खांसी ये सारा कुछ होता है और वो तुरंत ही डॉक्टर के पास दौड़े चले जाते हैं। तो हमें अपने बच्चों का जो हेल्थ है उसके ऊपर ध्यान देना पड़ेगा, हमें उनकी इम्यून सिस्टम के ऊपर ध्यान देना पड़ेगा। तो आज मैं आपके साथ चार ऐसे फैक्टर्स शेयर करने वाली हूँ जिससे आपके बच्चों की जो इम्यून सिस्टम है वो स्ट्रांग हो पाएगी। हम सबको पता है कि अगर बच्चों का हेल्थ अच्छा होगा तो ही वो अलग अलग एक्टिविटीज़ कर पाएंगे, तो ही वो अपनी लाइफ जो है वो अच्छे से एंजॉय कर पाएंगे। तो अगर आप सही में अपने बच्चों की इम्यून सिस्टम सुधारना चाहते हो तो ये वीडियो अंत तक ज़रूर देखें और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया then please subscribe to my channel and hit the bell icon. दोस्तों, हमारा जो इंडियन किचन है that is filled with ingredients. हमारी दादी नानी उस किचन में से कितना कुछ यूज़ करते थे और हमारे सारे जो माइनर प्रॉब्लम्स होते थे वो तुरंत ही चुटकियों में गायब हो जाते थे। वो सारी चीज़ें हम भूल गए हैं। हम हमारे जो किचन के अंदर जो अनमोल इंग्रेडिएंट्स है उसके बारे में भूल गए हैं। उसी को हमें याद करना है, हमें फिर से आयुर्वेद को अपनाना है, फिर से हमें नेचुरोपैथी को अपनाना है। So here we go with the five most important ingredients that you have to include in your children's diet. वो पांच इंग्रेडिएंट्स, उसमें से सबसे पहला है हल्दी, that is turmeric. It is a pure antiseptic. आप सबको पता होगा ये चीज़, लेकिन फिर भी आप अपने बच्चों के डाइट में नहीं इंक्लूड कर पाते। हल्दी को इंक्लूड करने के दो आसान तरीके मैं आपको बताती हूँ। या तो आप उनको दूध के साथ मिला के रात को आप अपने बच्चों को सोने से पहले दे सकते हो। अगर कई सारे बच्चे ऐसे हैं जिनको दूध नहीं पसंद है, then also it's okay, you can give it with honey too. तो ये जो दो तरीके हैं, इससे आपका जो बच्चा है वो अंदर से एकदम स्ट्रांग हो जाएगा। And trust me, it has wide variety of benefits also. उनके हेल्थ के लिए, उनके हेयर्स के लिए, उनकी स्किन के लिए सब कुछ हल्दी खाने से एकदम टकाटक हो जाएगा। दूसरा इंग्रेडिएंट है ginger. It is also immunity booster.
You can include it in their food और else you can give it with honey too. तो ये जो चीज़ है इससे भी आपके बच्चों का जो इम्यूनिटी पावर है, इम्यूनिटी इससे स्ट्रॉन्ग हो ही जाएगी। तीसरा है तुलसी। तुलसी आप बच्चों को सर्दियों में दे सकते हो, आप उनको मानसून सीज़न में भी दे सकते हो। आप उनको दो या तीन पत्ते चबाने के लिए दे दो, ये भी बहुत असरकारक बेनिफिट है। ये भी, इससे भी बच्चा जो है वो बार बार बीमार नहीं पड़ेगा। So that is tulsi. And the fourth one which you can include is honey itself. बच्चों को हनी तो पसंद ही होता है। एक साल की उम्र के बाद आप अपने बच्चों को हनी भी दे सकते हो। आप सुबह दे सकते हो, आप रात को सोने से पहले भी उनको दे सकते हो। हनी से भी आपके बच्चों के अंदर जो भी कफ है उनको आसानी से वो बच्चे जो है वो लड़ पाएंगे। पांचवा जो चीज़ है, पांचवा जो इंग्रेडिएंट हमारे किचन में मौजूद है, that is jaggery. Jaggery also works wonders for your children. उससे हेमोग्लोबिन लेवल्स भी अच्छे हो जाते हैं। उसको घी के साथ खाने से और भी ज़्यादा बेनिफिट्स मिलते हैं। आप उनको रोटी के साथ खा सकते हो, आप ऐसे ही जैगरी आप बच्चों को दे सकते हो, खाने के बाद दे सकते हो, post lunch, post dinner you can include that in their diet. तो ये पांच इंग्रेडिएंट्स है जिसको खाने से आपके बच्चों की इम्यूनिटी स्ट्रांग हो जाएगी और वो बार बार बीमार नहीं पड़ेंगे। Trust me, if you will follow this, results will surely come. दूसरा जो फैक्टर जिसके बारे में मैं बात करना चाहती हूँ वो ये है कि कई सारे ऐसे पेरेंट्स हैं जो बच्चों को कितना कुछ अच्छा अच्छा खिलाते हैं, वो सब कुछ बेस्ट खिलाते हैं अपने बच्चों को, सारे फ्रूट, सारे वेजिटेबल्स, सारा कुछ जिसमें से विटामिन्स, मिनरल्स, कैल्शियम, प्रोटीन सब कुछ मिलता है, वो सारा कुछ खिलाते हैं। लेकिन इसके साथ साथ ये तो भूल जाते हैं कि अगर ये सारी चीज़ें अच्छे से असिमिलेट नहीं होगी उनके बॉडी के अंदर तो इसका कोई फ़ायदा नहीं आने वाला है। इसके लिए आप अगर चाहते हो कि बच्चों को अच्छे से बेनिफिट मिले तो इसके लिए बच्चों के लिए खेल कूद करना बहुत इम्पॉर्टेंट है। अभी के टाइम में आप इंडोर गेम्स इंक्लूड करो, मोबाइल और टीवी से थोड़ा सा बच्चों को दूर रखो, क्योंकि अगर फिज़िकल एक्टिविटीज़ नहीं होगी तो ये सारा कुछ उसको काम नहीं आने वाला है। It is very important to keep your children physically active. आप उनको साइकिलिंग में इन्वॉल्व करो, आप उनको स्किपिंग करवाओ, आप उनको मिट्टी में खेलने दो, क्योंकि थोड़े दिनों पहले ही एक सर्वे हुआ था कि अगर आप मिट्टी में बच्चों को खेलने दोगे, अगर आप उनको सॉइल से कनेक्टेड रखोगे तो उनका जो ओवरऑल हेल्थ है वो अच्छा रहेगा। क्योंकि कई सारे ऐसे बैक्टीरियाज नेचुरली अवेलेबल है जिससे कि बच्चों का जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो अच्छे से चलेगा। तो ये जो सारी चीज़ें हैं, you have to keep your children connected to nature, you have to keep your children connected to soil. भले आपका बच्चा थोड़ा सा गंदा हो जाए, उसमें क्या है, ये इस सारी इन सारी चीज़ों से ही बच्चा जो है वो अंदर से स्ट्रांग होगा।
और उनको बहुत ज़्यादा मज़ा भी आएगा, उनको भूख लगेगी, उनको खाने में इंटरेस्ट आएगा। तो सबसे पहली बात यह है कि आप अपने बच्चों को फिज़िकली एक्टिव रखो। कुछ भी एक्टिविटी आप करवा सकते हो। आप बच्चों को गार्डनिंग करवाओ अपने साथ, ये भी एक बहुत ही अच्छी एक्टिविटी है, अभी आप लॉकडाउन में कर सकते हो। तीसरा जो फैक्टर है जो मैं बात करना चाहती हूँ वो है थोड़े से लाइफस्टाइल चेंजेस। लाइफस्टाइल चेंजेस में आता है you have to limit the packet foods. वैसे तो आप अपने बच्चों के हेल्थ के बारे में बहुत ज़्यादा सोचते हो, लेकिन पैकेट फूड देने से पहले बिल्कुल नहीं सोचते हो। आप उनके अंदर विटामिन्स, प्रोटीन, ये सारा कुछ, कार्बोहाइड्रेट्स, ये सब तो पढ़ लेते हो, लेकिन आप ये भूल जाते हो कि उसके अंदर प्रिजर्वेटिव्स है, उसके अंदर जो चीज़ें बच्चों को नहीं देनी चाहिए वो भी है। तो आप इनडायरेक्टली अपने बच्चों की हेल्थ के साथ खेल रहे हो। आप उनको plastic से थोड़ा सा दूर रखो, आप उनको plastic बॉटल्स ना दो प्लीज़। आप उनके सब्सटीट्यूट ढूंढ सकते हो। Plastic is really dangerous for us, for our environment also and for our health too. So it is very important to stop using plastic soon. चौथा जो फैक्टर है जो आप कर सकते हो अपने बच्चों के लिए वो है लिमिट गिविंग एंटीबायोटिक्स। आपको नहीं पता दोस्तों कि एंटीबायोटिक्स का बार बार यूज़ होने से आप बार बार अपने बच्चों को एंटीबायोटिक्स देते हो, लेकिन उनके जो फ्यूचर में उनके हेल्थ के ऊपर बहुत ज़्यादा असर पड़ेगा, उनके लिवर के ऊपर, उनकी किडनी के ऊपर बहुत ज़्यादा असर पड़ता है। So it is very important for you to understand that limit the antibiotics. छोटी छोटी चीज़ों के लिए बार बार डॉक्टर के पास जाना is not a good idea. Instead you can go for Ayurveda, you can accept the naturopathy. ये दो ऑप्शंस ऐसे हैं जो वेस्ट भी करते हैं। आपको पता है वहाँ पर टर्मरिक की गोली मिलती है। They are now focusing on the things that Indians are using. वो सारे लोग योगा करते हैं, वो सारे लोग आयुर्वेद और नेचुरोपैथी की ओर जा रहे हैं, लेकिन हम जिनके पास वो सारा कुछ ऑलरेडी मौजूद है हम उसका एक्सेस नहीं कर रहे हैं। So it is now, it is the right time to wake up and we have to move on to Ayurveda, we have to move on that naturopathy. So that's all from my side. I hope this things will surely help you in improving the immunity. So see you in my next video. Till then, happy parenting. Bye bye. Thank you.